केंद्र व राज्य सरकारों द्वारा कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए जारी की गई सभी मानक संचालन प्रक्रियाओं और दिशा निर्देशों को कड़ाई से लागू किया जाना चाहिए ताकि वायरस को नियंत्रित किया जा सके। ये बात मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने प्रदेश में कोविड 19 के मामलों में अचानक आई तेजी के कारण उभरी स्थिति से निपटने के लिए प्रदेश सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ आयोजित समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करते हुए कही।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कोविड 19 को लेकर समीक्षा बैठक आयोजित की। इस मौके पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हाई लोड वाले सात राज्यों में पंजाब, दिल्ली, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान और उत्तर प्रदेश शामिल है। इस माह की 16 तारीख के उपरांत इन राज्यों से आने वाले लोगों को प्रदेश में आने के लिए बहत्तर घंटे पहले की आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट लानी होगी। उन्होंने कहा कि वर्तमान में प्रदेश सरकार ने प्रदेश में पर्यटकों को आने की अनुमति प्रदान की है, लेकिन इसके साथ वायरस को फैलने से रोकने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा जारी की गई मानक संचालन प्रक्रियाओं का होटल मालिकों और पर्यटकों द्वारा कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए। माइक्रो कंटेनमेंट जोन की प्रभावी निगरानी के साथ जाँच, ट्रेसिंग और उपचार की दोहरी रणनीति पर बल देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि आरटीपीसीआर जाँच के 70 प्रतिशत के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आरटीपीसीआर जाँच पर भी अधिक बल दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि राज्य के स्वास्थ्य विभाग को किसी भी स्थिति से निपटने के लिए अस्पतालों में बिस्तरों की क्षमता बढ़ाने के लिए भी आवश्यक कदम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि राज्य के स्वास्थ्य विभाग को वैक्सीन के न्यूनतम अपव्यय को भी सुनिश्चित करना चाहिए। जयराम ठाकुर ने कहा कि वायरस का तेजी से फैलना बेहद चिंताजनक है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में गत 45 दिनों के दौरान 10,690 कोविड के मामले रिपोर्ट किए गए हैं। उन्होंने कहा कि इसके अतिरिक्त कोरोना के कारण मृत्यु के मामले भी बढ़े हैं, जिसमें गत 45 दिनों के दौरान प्रदेश में 120 लोगों की मृत्यु दर्ज की गई है। जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार ने नवरात्रों के दौरान श्रद्धालुओं को प्रदेश में विभिन्न मंदिरों के भ्रमण पर आने की अनुमति प्रदान की है, लेकिन इसके साथ ही यहां पर लंगर, भंडारे और जागरण के आयोजन पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। सामाजिक दूरी बनाए रखते हुए फेस मास्क पहनकर पूजा एवं दर्शन करने के लिए मंदिरों में अनुमति प्रदान की गई है। उन्होंने कहा कि मंदिर प्रबंधन को राज्य सरकार द्वारा जारी की गई मानक संचालन प्रक्रियाओं का कड़ाई से पालन सुनिश्चित करना होगा। जयराम ठाकुर ने कहा कि बसों व अन्य सार्वजनिक यातायात माध्यमों और निजी वाहनों में क्षमता से अधिक लोगों को बैठाने की अनुमति नहीं होगी। उन्होंने कहा कि वाहनों में भी फेस मास्क पहनना कड़ाई से सुनिश्चित किया जाना चाहिए। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि मानक संचालन प्रक्रियाओं के उल्लंघन में शामिल लोगों के विरुद्ध भी कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि लोगों की लापरवाही के परिणाम स्वरूप राज्य में कोविड के मामलों में तेजी आई है। जयराम ठाकुर ने कहा कि सूचना, शिक्षा एवं संप्रेषण पर विशेष बल देकर फेस मास्क के उपयोग, सामाजिक दूरी और किसी भी प्रकार के जुकाम जैसे लक्षण दिखने पर चिकित्सक को दिखाना शामिल किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोगों को अनावश्यक सार्वजनिक स्थलों पर जाने और कार्यालयों में भी सामाजिक दूरी बनाए रखने के लिए जागरूक किया जाए। Bureau report, city channel, Shimla.